Hello friends, this is Ravi Parmar और आप देख रहे हो MRHelpEducation Support। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ candlestick pattern के बारे में और कुछ टिप्स वगैरह भी आपको देंगे। अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो आप कैसे ट्रेड करोगे, तो सारी चीज़ें ये वीडियो में आपको बताई जाएगी। अब यहाँ पे एक पैटर्न होती है बुलिश एनगल्फिंग। ये वाली जो, अ, candlestick pattern होती है वो दो कैंडल से बनती है, एक रेड होती है दूसरी ग्रीन होती है। जहाँ पे बोला गया है buyers are momentarily in control. यहाँ पे बायर्स मोमेंटरीली मीन्स उस स्पेसिफिक वक्त पे वो मार्केट को कंट्रोल कर रहे हैं, मीन्स बायर्स ज़्यादा बढ़ गए हैं। Don't trade without confirmation, और बोला गया है कि आपको कंफर्मेशन लेना, ले लेना चाहिए, उसके बाद ही ट्रेड करना है। तो चलिए बुलिश एनगल्फिंग जो पैटर्न है उसे हम चार्ट में देखते हैं। तो ये यहाँ पे भी आप देख सकते हो, देखिए ये जो कैंडल है रेड वाली कैंडल है, उसका जो क्लोजिंग है उसके ऊपर नेक्स्ट वाली जो ग्रीन कैंडल है वो आपको नजर आई। ओके, और वैसे देखो तो शॉर्ट टर्म में, लेकिन शॉर्ट टर्म में भी डाउन ट्रेंड बना हुआ था, यहाँ पे कहीं पे support भी था, तो वहाँ पे support पे ये क्रिएट हुई है और इसीलिए यहाँ पे बोला गया है, आप अगर देखोगे don't trade without confirmation, confirmation के अलावा यहाँ पे ट्रेड नहीं करना। तो कंफर्मेशन क्या हो सकती है? कंफर्मेशन ये हो सकती है कि ये वाला जो लेवल है ये एक तरह का support क्रिएट हो चुका है। देखिए ये पहले आप देख सकते हो यहाँ पे रुका था मार्केट, यहाँ से थोड़ी अप ट्रेंड मूवमेंट मिली थी, और अगर यही हिस्से को हम कंसिडर कर ले तो ये वाला जो जोन है वो बन जाता है आपका एक तरह का support. ओके, और वहीं पे फिर से ये वाली पैटर्न क्रिएट हुई है तो ये बुलिश मूवमेंट आएगी ऐसा इंडिकेट कर रही है। तो ये एक तरह का कंफर्मेशन आप बोल सकते हो। तो डाउन ट्रेंड में होनी चाहिए और एक तरह का कंफर्म, किसी भी तरह का कंफर्मेशन हो सकता है, कोई इंडिकेटर भी आपको कंफर्मेशन दे रहा हो तो आरएसआई वगैरह भी आपको देख लेना है। तो कंफर्मेशन माने दूसरी चीज़ों को भी आपको देखना है और वो support करती है तो वो वाले केस में आपको जो भी मीन्स ये जो पैटर्न होती है वो जो इंडिकेट करती है बाइंग या सेलिंग का, उस हिसाब से आपको बाइंग या सेलिंग करनी है। चलिए आगे की पैटर्न में आगे बढ़ते हैं तो उसका रिवर्सल हो जाएगा bearish engulfing, sellers are momentarily in control. अब सेलर्स कंट्रोल में आ चुके हैं। Don't trade without confirmation, जब तक कंफर्मेशन नहीं मिलती आपको ट्रेड नहीं करना है। उल्टा हो गया है बुलिश एनगल्फिंग का, यहाँ पे ये ओपनिंग थी, ये क्लोजिंग थी, अब यहाँ से क्लोजिंग से मार्केट में सेलिंग ज़्यादा आई है। ओके, और पिछली वाली जो कैंडल थी उसका जो लो है वो भी ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ भी कंफर्मेशन आपको देखना पड़ेगा सेलिंग के लिए। चलिए बेरिश एनगल्फिंग आपको कहाँ पे मिलेगा, तो चलिए हम देखते हैं, यहाँ पे नहीं होगा।
देखिए ये है बेरिश एनगल्फिंग। देखिए ये वाली एक तो कैंडल आप देख सकते हो, ग्रीन वाली कैंडल के बाजू में ही अभी ये रेड वाली कैंडल का क्लोजिंग उसके लो के नीचे है, तो ये बेरिश एनगल्फिंग है। अप ट्रेंड में क्रिएट हुआ है तो ये इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट में सेलिंग आ रही है। Piercing pattern, buyers are momentarily in control, don't trade without, यहाँ पे कंफर्म, यहाँ पे कंफर्मेशन इंपॉर्टेंट है। क्या हुआ देखिए, एक कैंडल है, उसका ओपनिंग ये था, इसका क्लोजिंग ये है। अब क्लोजिंग से ही यहाँ पे एक कैंडल आई है, ओके, और ये ग्रीन वाली कैंडल है, बायर्स मार्केट को कंट्रोल करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पे जो क्लोजिंग था, पिछ, सॉरी पिछली वाली कैंडल का जो ओपनिंग था उसके नीचे ही इसका क्लोजिंग रहेगा। लेकिन ये एक तरह से ये इंडिकेट कर रहा है कि बायर्स मार्केट को कंट्रोल कर रहे हैं। अभी क्या करना पड़ेगा इसके लिए, तो पियर्सिंग पैटर्न मैं आपको चार्ट में बताता हूँ। चलिए पियर्सिंग पैटर्न, ओके, ये है पियर्सिंग पैटर्न। ओके, चलिए एक बार गौर से देख लीजिए, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। पियर्सिंग पैटर्न, ओके, चलिए यहाँ पे देखिए इस तरह से क्या क्रिएट हो चुका है। देखिए वही इस तरह से ही है। तो अभी कंफर्मेशन के लिए रुकना है। कंफर्मेशन क्या होगा कि ये जो रेड कैंडल है वो रेड कैंडल का जो हाई है उसे अगले वाली कोई भी ग्रीन कैंडल ब्रेक करनी चाहिए। तो ये ब्रेक किसने किया, यहाँ पे ये दूसरी कैंडल जिसने भी नहीं किया, ये बड़ी वाली जो कैंडल है उसने ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो। वैसे ये काफ़ी ऊपर हो जाएगा, लेकिन आप ले सकते हो इस हिसाब से ट्रेड। अगर यहाँ पे ट्रेड लोगे और उसका स्टॉप लॉस वगैरह यहाँ पे रखोगे तो आप खुद देख लो, ये स्टॉप लॉस भी यहाँ पे हिट नहीं होता है, ये मार्केट तो ऊपर बढ़ने वाली थी। हो सकता है ये कैंडल यहीं पे, ये जो ग्रीन वाली कैंडल है वो यहीं पे कहीं पे भी क्लोज हो हो सकती है, ओके, लेकिन ये काफ़ी ऊपर चली गई है। वैसे अगर आपको ट्रेड करना है तो इतने ऊपर ट्रेड नहीं करना, आपको रुकना है, फिर से यहाँ पे सपोर्ट बनेगा तो यहाँ पे ट्रेड करना है। लेकिन ये चीज़ों को समझाने के लिए मैं सिंपली आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये पियर्सिंग पैटर्न कुछ इस तरह से काम करती है और उसमें कंफर्मेशन माने पिछले वाली जो रेड कैंडल है उसका हाई है वो आगे वाली कोई भी ग्रीन कैंडल ब्रेक करनी चाहिए, उसके ऊपर का क्लोजिंग होना चाहिए, तब आपको ट्रेड लेना है, ओके। चलिए आगे पियर्सिंग पैटर्न और डार्क क्लाउड कवर, ये बिल्कुल उससे उल्टा है। ये आपको अप ट्रेंड मार्केट में नजर आएगा। तो डार्क क्लाउड कवर भी यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए यहीं पे है, ये देख सकते हो आप डार्क क्लाउड कवर, ओके। ये क्लोजिंग हुआ ग्रीन वाली कैंडल का अप ट्रेंड में, फिर यहाँ से रेड वाली कैंडल का ओपनिंग हुआ, नीचे क्लोजिंग हुआ यहाँ पे, ओके। और कंफर्मेशन के लिए क्या देखना है कि ये जो ग्रीन वाली कैंडल है उसका जो लो है वो लो को आगे की कोई भी रेड वाली कैंडल ब्रेक करनी चाहिए। तो देखिए ये वाली कैंडल ने ब्रेक किया, तो यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो। ट्रेड कहाँ पे होगा, यहाँ पे आपका ट्रेड बनेगा और कुछ पिप्स की आपको मूवमेंट मिलती है। अभी वो उस पर डिसाइड करता है कि आप अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कैसे मैनेज कर रहे हो, आपका स्टॉप लॉस कहाँ है। तो ये वाले केस में ये भी हो सकता है कि आप रुकें, आपको ट्रेड एग्जीक्यूट किया, अच्छे से एग्जीक्यूट किया, लेकिन फिर भी कई बार मार्केट की अपनी खुद की मूवमेंट होती है तो उसकी वजह से आपका स्टॉप लॉस हिट भी हो सकता है। ओके, तो वो डिपेंड करता है। देखिए हर एक समय पे ये एग्जीक्यूट होगा, आप जैसा सोचोगे वैसा नहीं होता है, तो कई बार ये होता है, लेकिन आपको इस तरह से देख के ट्रेड करोगे तो आपको सक्सेस रेट आपका बढ़ जाता है। ओके, तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो। डार्क क्लाउड कवर और पियर्सिंग पैटर्न दोनों एक दूसरे का उल्टा है। ओके, और यहाँ पे अगर आप गौर करोगे तो पियर्सिंग पैटर्न में ये जो क्लोजिंग होता है वो रेड वाली कैंडल के नीचे होता है, रेड वाली कैंडल का जो ओपनिंग होता है उसके नीचे होता है। जहाँ पे यहाँ पे अगर आप देखो, देखोगे बुलिश एंगल्फिंग में तो रेड वाली कैंडल का जो क्लोजिंग होता है, सॉरी ओपनिंग होता है, उसके मीन्स रेड वाली कैंडल के हाई के ऊपर ही क्लोजिंग होता है बुलिश एंगल। तो ये दोनों थोड़ी बहुत मैच करती है, लेकिन यहाँ पे ये पियर्सिंग पैटर्न बोली जाती है क्योंकि उसका जो क्लोजिंग है वो नीचे है। क्लोजिंग जब ब्रेक करता है पिछली वाली कैंडल को तो वो बुलिश एंगल्फिंग बनती है। उसका जो रिवर्स है वही होगा बेरिश एंगल्फिंग कैंडल और डार्क क्लाउड कवर। ओके, तो आई थिंक दोनों आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए हैमर, हैमर डाउन ट्रेंड में क्रिएट होती है। ओके, और इस तरह से क्रिएट होती है। वहां पे ये नहीं देखा जाता कि कैंडल ग्रीन है या रेड है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे, देखिए इसमें हुआ क्या है, इसमें यहाँ पे ओपनिंग हुई थी, समझ लीजिए पंद्रह मिनट की कैंडल है, पंद्रह मिनट में यहाँ पे ओपनिंग हुई थी। फिर जो सेलर्स थे उसने मार्केट को कंट्रोल कर लिया और फिर जाके कहीं से बाइंग आई और बायर्स ने फिर से उसे कंट्रोल किया और जो ओपनिंग प्राइस थी उसके भी ऊपर ले गए। तो एक छोटा सा यहाँ पे एक हैमर काइंड क्रिएट होती है ये कैंडल। ओके, तो देखते हैं यहाँ पे हैमर हमें मिलती है क्या। चलिए यहाँ पे है हैमर। ओके, तो देखिए एक्यूरेट नहीं मिलेगी, लेकिन किसी तरह से ऐसे आप इसे, अगर ये जो हैमर है, ये वाली जो कैंडल है, आप देखोगे तो उसका ओपनिंग और क्लोजिंग काफ़ी करीब है, और समझ लीजिए ओपनिंग और क्लोजिंग सेम ही होगा तो ये डोजी हो जाएगी, और वो वाले केस में इसे बोला जाएगा ड्रैगन फ्लाई डोजी। ओके, चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ ड्रैगन फ्लाई डोजी, दोनों का काम एक ही होता है। ये है ड्रैगन फ्लाई डोजी। ओके, देखिए अगर आप ये वाली कैंडल देखोगे, ओके, तो उसका जो ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों में थोड़ा मीन्स डिस्टेंस देखने को मिलता है, लेकिन जब ओपनिंग और क्लोजिंग सेम होती है तो वो वाले केस में ड्रैगन फ्लाई डोजी बनती है। दोनों का काम एक ही है, हैमर का और ड्रैगन फ्लाई डोजी दोनों यहाँ पे मीन्स डाउन ट्रेंड में क्रिएट होती है और इंडिकेट करती है कि अब बुलिश मूवमेंट आएगी। यहाँ पे भी आपको कंफर्मेशन देख लेना है। कंफर्मेशन के लिए क्या देखोगे कि ये वाली जो कैंडल है जिसने हमें ये अब ये अभी इंडिकेट किया था कि मीन्स हैमर कैंडल है, वो इंडिकेट करती है कि अभी बुलिश मूवमेंट आएगी। तो उसके बाद आने वाली जो कैंडल है वो हैमर से पहले की जो कैंडल क्रिएट हुई है उसके क्लोजिंग के ऊपर उसका मीन्स उसकी हाई पॉइंट के ऊपर, उसके उसके हाई के ऊपर ये वाली कैंडल का क्लोजिंग होना चाहिए। देखिए आप देख सकते हो ये यहाँ पे डोजी के कंसिडर करिए या फिर हैमर कंसिडर कर लो दोनों। उसके आगे ये रेड वाली कैंडल है तो रेड वाली कैंडल का जो हाई है उसे ब्रेक कर दिया, अगले वाली ये ग्रीन कैंडल है, तो यहाँ पे आपको ट्रेड लेनी है। ओके, तो इस तरह से कंफर्मेशन लेके ट्रेड करना है। अगर ये इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं होती तो आपको रुकना है जब तक ये वाली जो कैंडल है जहाँ पे आपको इंडिकेशन मिली हैमर से, उसके आगे वाली कैंडल का जो हाई है उसे ब्रेक करना चाहिए अगले वाली कोई कैंडल का, तब आपको ट्रेड करना है। तो इसे कहा जाता है हैमर। ओके, चलिए हैमर से उल्टा होता है इन्वर्टेड हैमर, हैमर से उल्टा होता है इन्वर्टेड हैमर। चलिए उसे भी देखते हैं हम, कहीं पे मिल जाए। इन्वर्टेड हैमर वैसे उसे नहीं बोला जाता, लेकिन उसे शूटिंग स्टार बोला जाता है। ओके, देखिए यहाँ पे शूटिंग स्टार, ग्रेवस्टोन doji और शूटिंग स्टार। जैसे हैमर और मैंने आपको बताया हैमर और ड्रैगन फ्लाई doji, तो वो इस तरह से क्रिएट होते हैं। जब doji होती है तो ओपनिंग और क्लोजिंग सेम रहता है। वैसे ही शूटिंग स्टार माने इन्वर्टेड हैमर, वो हैमर ही होगा लेकिन उल्टा होगा। ओके, जिसका ओपनिंग और क्लोजिंग के बीच में डिस्टेंस होगा। लेकिन वो ग्रेवस्टोन doji बनेगा तो वो इन्वर्टेड हैमर होगा, लेकिन ओपनिंग और क्लोजिंग काफी नजदीक होगा। जैसे ये जो आप देख सकते हो क्रॉस की तरह नजर आ रहा है, वो है ग्रेवस्टोन doji. क्योंकि अगर आप ग्रेवस्टोन देखोगे तो मीन्स वो बोलते हैं ना कि आप अगर कब्रिस्तान में जाते हो तो कब्र के ऊपर ऐसे स्टोन रखा जाता है, उस हिसाब से ये दिखता है, इसलिए इसे ग्रेवस्टोन doji बोला जाता है। इसका ओपनिंग और क्लोजिंग सेम ही है। ओके, अगर यहाँ पे थोड़ी बॉडी नजर आती है आपको तो आप उसे शूटिंग स्टार बोल सकते हो, और ये अप ट्रेंड में नजर आता है और इंडिकेट करता है कि अब डाउन ट्रेंड आने वाला है। देखिए आप देख सकते हो। ओके, अगर उसको ठीक से आपको यहाँ पे देखना है तो ये भी यहाँ पे भी देख पाओगे। देखिए हमने देखा था हैमर, हैमर के बाद हमने क्या शूटिंग स्टार के बारे में भी अभी बात की, उससे उल्टा है। Doji मीन्स इनडिसिसिवनेस मार्केट में बताता है, ये अभी बाइंग होगी सेलिंग होगी कुछ भी नहीं नजर आता, तो उसे doji बोलते हैं, वो इस हिसाब से भी क्रिएट होती है। Then dragon fly doji अभी हमने देखी, ओके, जो हैमर होती है या फिर ड्रैगन फ्लाई doji दोनों सेम रहती है। ग्रेवस्टोन doji उससे उल्टी है, मीन्स इन्वर्टेड हैमर हो गया जिसे शूटिंग स्टार बोलते हैं, और शूटिंग स्टार में अगर ओपनिंग और क्लोजिंग सेम ही हो जाता है तो वो ग्रेवस्टोन doji बन जाता है। वैसे ही बुलिश हरामी, देखिए बुलिश हरामी में क्या होता है कि अगर यहाँ पे ये पैटर्न को देखें तो यहाँ पे ये ओपनिंग थी, ये वाली कैंडल की ये क्लोजिंग थी, then यहाँ से सीधा ही ओपनिंग यहाँ पे हुआ और क्लोजिंग, मीन्स ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों अगले वाली जो कैंडल होगी, ओके, रेड वाली कैंडल उसके बीच में होगी। तो ये ढूंढना काफ़ी मुश्किल है और ये काफ़ी अच्छे इंडिकेशन देती है। तो चलिए देखते हैं कि हमें बुलिश हरामी पैटर्न मिल जाए, कि यहाँ पे तो कहीं पे नज़र नहीं आ रही, लेकिन बुलिश हरामी बेरिश पियर्सिंग पैटर्न की तरह ही नज़र आती है वैसे।
जैसे देखिए यहाँ पे बुलिस हरामी ये है, ये बुलिस हरामी है। ओके, देखिए पीएससी पैटर्न को देखोगे और बुलिस हरामी को देखोगे, दोनों ये बेरिश हरामी है, वैसे यहाँ पे होगा ये, ये बेरिश हरामी है, ये पियर्सिंग पैटर्न है और बुलिस हरामी कुछ इस हिसाब से ही नजर आती है। देखिए ये बोल सकता है बुलिस हरामी। ओके, चलिए हम बेरिश हरामी देख रहे थे, उसमें क्या होता है, देखिए ये वाली जो कैंडल है उसके बीच में ये कैंडल क्रिएट होती है और उसे बेरिश हरामी क्यों बोला जाता है। जैपनीज कल्चर में जो भी प्रेग्नेंट लेडी होती है उसे आई थिंक अभी क्या बोला जाता है मुझे पता नहीं, लेकिन ये जो candlestick pattern है वो जैपनीज लैंग्वेज में ये इंडिकेट करती है कि ये प्रेग्नेंट वुमन है। ओके, प्रेग्नेंट वुमन कैसे होती है, जैसे देखिए यहाँ पे एक एक्यूरेट मुझे नहीं मिल रही, लेकिन अगर मुझे यहाँ पे एक्सप्लेन करना है आपको ये वाले, तो देखिए एक प्रेग्नेंट ये लेडी है और ये उसका बच्चा उसके पेट में। ओके, तो उस हिसाब से ये नजर आता है, तो उसे बुलिस हरामी, वैसे ही बेरिश हरामी होता है, देखिए उससे उल्टा, तो यहाँ पे हमें बेरिश हरामी ये मिल जाता है और ये पियर्सिंग पैटर्न की तरह ही नजर आता है। वैसे अप ट्रेंड में ये डार्क कवर बोला जाएगा, डार्क क्लाउड कवर, लेकिन इसमें दूसरी वाली जो कैंडल होती है वो लंबी होती है, इसमें छोटी है। देखिए ओके, जैसे ये पियर्सिंग पैटर्न है, अगर ये जो ग्रीन कैंडल है वो छोटी होती थोड़ी और ये लेडी है और उसके बच्चे की तरह नजर आती तो उसे हम बुलिस हरामी बोल सकते हैं। वैसे बेरिश हरामी पैटर्न हमें मिली, लेकिन बुलिस हरामी यहाँ पे पैटर्न मुझे नहीं मिली, तो मैंने आपको फिर भी बताया है, उस हिसाब से आप उसे देख सकते हो। चलिए then morning star, morning star क्या होता है, जब भी डाउन ट्रेंड में ऐसी डोजी आपको देखने मिलती है जो ट्रेंड रिवर्सल बताती है, ओके, तो उसे मॉर्निंग स्टार बोलते हैं। अब यही आपको यहाँ ऊपर अप ट्रेंड में नजर आता है तो वो उसे इवनिंग स्टार बोला जाता है। ओके, देखिए, और वो क्या इंडिकेट करते हैं, देखिए मॉर्निंग स्टार डाउन ट्रेंड में क्रिएट होता है, ऐसे क्रिएट होता है और बताता है कि अब मार्केट में रिवर्सल मूवमेंट आएगी, मीन्स डाउन ट्रेंड है तो अब अप ट्रेंड में मूवमेंट मिलेगी। वैसे ही इससे उल्टा है कि अप ट्रेंड में मार्केट चल रहा है और इवनिंग स्टार आपको नजर आता है, उसका मतलब है अब डाउन ट्रेंड बनेगा। तो ये होता है इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार। जैसे ये बोल सकते हैं, ये मॉर्निंग स्टार आप बोल सकते हो। ओके, डाउन ट्रेंड में मॉर्निंग स्टार होता है और ये जो होती है ड्रैगन फ्लाई डोजी आप देख सकते हो। तो कई सारी पैटर्न भी होती है ऐसे, तो ये इंडिकेट ही कर, देखिए वीक देख के आपको पता हो चल जाना चाहिए कि अब मार्केट में रिवर्सल मूवमेंट आने वाली है, डाउन ट्रेंड बना हुआ है तो अप ट्रेंड बनेगा, तो आप देख सकते हो खुद से। ओके, चलिए अभी आपको ये कैंडल का क्लोजिंग होगा, देखिए अभी तीन मिनट बाकी है, ये कैंडल का क्लोजिंग होगा तो आपको बताना है कि ये कौन सी candlestick pattern है, हम देखेंगे। ओके, और वो आपको कमेंट में मुझे बताना है कि ये कौन सी candlestick pattern क्रिएट हुई है। चलिए आगे देखते हैं।
ओके, ये कुछ छोटी सी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन की है जो आपको समझने में हेल्पफुल रहेगी। देन कुछ टिप्स आपको दी गई हैं। Support is the location on the chart where buying seem strong. Support किसे बोलते हैं? जहाँ पे बाइंग स्ट्रॉन्ग नजर आती है, और रेजिस्टेंस किसे बोलते हैं? जहाँ पे आपको सेलिंग स्ट्रॉन्ग नजर आती है। तो सिंपल सी लैंग्वेज है। अब इसे थोड़ा स्क्वीज करके हम देखेंगे यहाँ पे, तो आप मुझे बताइए ये क्या हो जाएगा। फिर यहाँ पे लाइन में ड्रॉ करता हूँ, ये लाइन मैंने ड्रॉ कर ली, ओके, और दूसरी लाइन मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँगा जहाँ पे कई सारे पॉइंट मिल रहे हो वैसा होना चाहिए। ओके, तो ये एक लाइन मैंने ड्रॉ कर ली। अब इसको थोड़ा जूम इन करेंगे हम तो आप देख लो ये वाला जो जोन है इसे हमने SPORT कंसिडर कर लिया, ये वाला, और ये रेजिस्टेंस। क्यों? क्योंकि ये पहले रेजिस्टेंस था। जब रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होता है तो वो मीन SPORT बनता है। ये तो इस तरह से या थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। ओके, तो ये SPORT है। तो देखिए यहाँ से मार्केट नीचे नहीं जा रही, यहाँ पे कुछ नीचे मूवमेंट भी मिली, फिर भी आप देख सकते हो फिर से यहीं पे SPORT लिया, फिर से यहीं पे SPORT लिया, ये तो SPORT है। जहाँ पे बाइंग स्ट्रॉन्ग नजर आती है उसे SPORT बोलते हैं। जहाँ से आपको सेलिंग स्ट्रॉन्ग मीन्स जहाँ से सेलिंग के चांसेस ज़्यादा बनते हैं, जैसा आप देख लीजिए यहाँ पे मार्केट यहाँ से फिर से रिट्रेस हुआ, यहाँ से रिट्रेस हुआ, फिर से यहाँ से, तो ब्रेकआउट नहीं होता है लेकिन वहाँ से रिट्रेस हो जाता है मार्केट। तो वो एरिया जो होता है वो कई बार ऐसा होता है, तो ये जो लेवल होता है उसे रेजिस्टेंस बोला जाता है। तो उसी के लिए यहाँ पे बोला गया है कि SPORT और RESISTANCE किसे बोला जाता है। अच्छा, यहाँ पे TRADE कैसे करना है? अगर ब्रेकआउट होता है तो कंफर्मेशन के लिए रुकना है, कंफर्मेशन मिल जाता है मीन्स ये वाली कैंडल ग्रीन वाली कैंडल ने ब्रेकआउट दिया तो उसके ऊपर अगली वाली ग्रीन का ये क्लोजिंग, तो ये क्लोजिंग हो गया, तो ये, ये कंफर्मेशन यहाँ पे TRADE ले सकते हो। ओके, अगर ये जो कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं होता है अगली वाली कुछ कैंडल का, तो फिर यहाँ पे आपको TRADE नहीं करना है क्योंकि ये फेक ब्रेकआउट होगा। ओके, जैसे ये देखिए यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था ये वाली कैंडल ने। ओके, फिर आपको रुकना है कि ये वाली कैंडल का जो हाई है उसे ब्रेक करना चाहिए अगली वाली कोई ग्रीन कैंडल। तो आपने देखा यहाँ पे ये ब्रेक ने ब्रेक कर दिया, तो यहाँ पे TRADE ले सकते थे। ओके, कुछ पिप्स मिल जाते थे आपको, कुछ पिप्स की मूवमेंट। ओके, चलिए, अदरवाइज क्या होता है, वैसे ही इस तरह से ऊपर चला, समझ लीजिए कि जैसे यहाँ पे भी एक्सप्लेन किया होगा आपको, देखिए ये बोला गया है never hold position when you see parabolic movement at the key level. Key level पे आपको पैराबोलिक मूवमेंट मिलती है, जैसे ये देख लीजिए। ओके, ये वैसे पैराबोलिक मूवमेंट नहीं थी, लेकिन एक ही साथ आपको जैसे ये SPORT और RESISTANCE है, चलिए मैं आपको थोड़ा ड्रॉ करते दिखाता हूँ। अगर मुझे यहाँ पे ड्रॉ करने का जो टूल है वो मिल जाए, ब्रश है, ओके। तो देखिए यहाँ से मार्केट में ये मूवमेंट रही ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ, ये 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 इस तरह से मार्केट ऊपर चली गई, ओके, सीधी चलती ही जा रही, जैसे ये आप मूवमेंट देख रहे हो, ओके। तो ये पैराबोलिक मूवमेंट जब भी होती है तब ट्रेड नहीं करना है, ओके। पैराबोलिक मूवमेंट माने समझ लीजिए ये जो ये अभी यहाँ से प्राइस आगे बढ़ी और यहाँ पे आ गई है, तो अभी यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना। आपको ट्रेड कैसे लेना है, जब मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट करेगी, इस तरह से कंसोलिडेट करती है, रुक रुक के कंसोलिडेट करती है, ओके, ऐसे कंसोलिडेट करेगी एक ही जगह पे। पैराबोलिक मूवमेंट है लेकिन यहाँ पे कंसोलिडेट जो रेजिस्टेंस है वहाँ पे कंसोलिडेशन नजर आता है, तो फिर यहाँ पे बाइंग के लिए सोच सकते हो। देन ब्रेकआउट का जो रूल है मैंने जो अभी आपको बताया उस हिसाब से ब्रेकआउट होता है। तो ब्रेकआउट होने के बाद जो कैंडल ने ब्रेकआउट किया है उसके हाई के ऊपर दूसरी कैंडल का क्लोजिंग होना चाहिए, वहाँ पे आपको एंट्री लेनी है, ओके। तो पैराबोलिक मूवमेंट में यहाँ पे कूद नहीं पड़ना है कि चलिए यहाँ पे ट्रेड ले लूँ, हो सकता है यहाँ से नीचे भी आ जाए मार्केट, ओके। तो पैराबोलिक मूवमेंट पे ट्रेड नहीं लोगे, उसे कंसोलिडेशन के लिए रुकोगे और वहाँ पे पता चलेगा कि ब्रेकआउट होता है, तो फिर रूल्स रेगुलेशन जैसे मैंने बताया वैसे अप्लाई करने हैं। अगर यहाँ से रिट्रेस हो जाए, यहाँ से मार्केट थोड़ा रिट्रेस हो जाता है, तो फिर यहाँ पे कहीं पे SPORT आपको देखना है कि SPORT कहाँ पे क्रिएट होता है, वो SPORT पे आपको फिर से ट्रेड लेना है। और वहाँ से RESISTANCE नज़दीक है तो फिर RESISTANCE के लिए रुको, उसे ब्रेकआउट होने दो, ओके। अदरवाइज यहाँ से रिट्रेस होगा तो यहाँ पे SPORT बनता है तभी ट्रेड करो, क्योंकि आपके पास अच्छा खासा ट्रेड लेने के लिए, ट्रेड में मीन्स बने रहने के लिए, अच्छा प्रॉफिट बना के लिए एक मीन्स स्पेस होनी चाहिए, बेटर स्पेस होनी चाहिए। अगर यहाँ पे ही बाइंग कर लोगे तो यहाँ पे तो RESISTANCE है, तो आपको मिलेगा क्या, तो उससे अच्छा है यहाँ पे नीचे थोड़ा आने दो, यहाँ पे कहीं पे SPORT बनता है बाइंग करो, ये आपका पहला लेवल होगा, टारगेट होगा, ओके। तो इस हिसाब से ट्रेड करें। अदरवाइज ब्रेकआउट हो जाता है तो यहाँ पे जैसे ये ब्रेकआउट हो गया, देखिए ये कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, इसके ऊपर ये क्लोजिंग, तो यहाँ पे एंट्री हो गई। तो अभी ये वाली जो कैंडल है उसका जो लो है उसके नीचे एटीआर लगाना है, ओके। जैसे मैंने अगली वीडियो में भी बताया, एटीआर की वैल्यू इसके लो के नीचे, लो की जो वैल्यू उसमें से घटानी है, और जो भी आपको लेवल मिलेगा वो आपका रहेगा स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं पे। तो देखिए देखिए स्टॉप लॉस में कितना कम आपका लॉस होगा लेकिन प्रॉफिट बेहतरीन होता है, ओके। तो ये रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऐसे मैनेज किया जाता है। चलिए, तो पैराबोलिक मूवमेंट पे आपको ट्रेड नहीं करनी, wait for the consolidation and if occurs execute trade accordingly, वो मैंने आपको बताया। Volatility contraction is a moment when you see drop in volatility of market. Market के वॉलेटिलिटी कम हुई है वो कैसे आपको पता चलता है, तो जैसे आप जब भी कंसोलिडेशन होता है तो आपको समझना है कि वॉलेटिलिटी कम हो चुकी है मार्केट में। जैसे यहाँ पे अगर हम बोले तो देखिए ये वॉलेटिलिटी कम है, ये तो ये जो जोन है पूरा, ये जोन में ट्रेड नहीं करना है आपको, ये जोन को ब्रेकआउट होने देना है या फिर ब्रेकडाउन होने देना है, ओके। ये वाला जो जोन है वो कंसोलिडेशन जो यहाँ पे बताया गया है कि वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन, ये वॉलेटिलिटी का क्या हुआ है, कॉन्ट्रैक्शन हुआ है। Is a moment when you see drop in volatility, market में बाइंग और सेलिंग काफ़ी कम नजर आती है तो वहीं पे मार्केट घूमता रहता है।
जब भी enter in market while low volatility, और लो वॉलेटिलिटी में आपको ट्रेड करना है, मीन्स यहाँ पे ट्रेड करना है लेकिन यहाँ पे कहीं पे कूद नहीं पड़ना है, ये ब्रेकआउट पे ट्रेड करना है या ब्रेक डाउन पे ट्रेड करना है, या फिर यहाँ पे सपोर्ट बनता है तो ट्रेड करना है, या फिर यहाँ पे एक रेजिस्टेंस क्रिएट, अच्छा खासा रेजिस्टेंस नजर आता है तो यहाँ पे शॉर्ट भी आप कर सकते हो, तो उस हिसाब से ट्रेड करना है। चलिए, तो वॉलेटिलिटी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको ऑब्जर्व करना है। It can keep you stop loss closer when you hold your position. आपका जब भी पोजीशन लो आप तो आपका स्टॉप लॉस काफ़ी नज़दीक होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया ये ब्रेकआउट हो गया तो स्टॉप लॉस काफ़ी नज़दीक है लेकिन टारगेट बड़ा होता है, तो आपका प्रॉफिट ज़्यादा होगा, लॉस होगा तो काफ़ी कम होगा। तो इसे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मैनेज करना कहते हैं। ओके, जैसे देखिए ये समझ लीजिए ये वाली कैंडल ने ब्रेकआउट दिया था, यहाँ पे थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसको। देखिए ये वाली कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, हम कूद नहीं पड़े, हमने देखा कंफर्म होना चाहिए, तो कंफर्म किसने किया, ये वाली कैंडल ने, ये वाली कैंडल ने। अब यहाँ पे एंट्री ले ली हमने। अब इसका जो लो है उसके नीचे हम ए टी आर लगाएंगे, इंडिकेटर जो होता है ए टी आर, आप यहाँ पे देखोगे A T R, okay, A T R हम लगाएंगे और ये वाली जो कैंडल है जो कंफर्मेशन दे रही है उसका जो लो है उसमें से ए टी आर की वैल्यू आपको नज़र आ रही है zero point zero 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 double nine, तो वो वैल्यू आपको उसके लो के नीचे से, लो में से घटानी है। लो कितना है one point two one double eight seven, उसमें से आपको zero point zero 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 double nine उसको घटाना है और जो भी वैल्यू मिलेगी वो आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस रखना है, एक लाइन खींच लेनी है स्टॉप लॉस की। ओके, और स्टॉप लॉस जितना है उसके साथ आपको मैच करना है कि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कितना चाहिए। मीन स्टॉप लॉस में मुझे बीस पिप्स का लॉस हो रहा है तो वन इस टू टू रखोगे आप तो आपको चालीस पॉइंट का आपको टारगेट रखना है। ओके, वो डिपेंड करता है वन इस टू आप वन पॉइंट फाइव रखे, one is to one, one is to two रखे, वन इस टू थ्री, वो आप पे डिपेंड करता है। ओके, तो उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना है। शॉर्ट सेल में उससे उल्टा करना है। चलिए, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई है। You can look for और double the profit in compare to, okay, वही चीज़ें बताई गई। Piece of advice that always trade in the trend, आपको हमेशा ट्रेंड में ही ट्रेड करना है क्योंकि trend is your friend. Okay, तो जैसे अप ट्रेंड है तो आपको अप ट्रेंड में ही मीन्स बाइंग करना है और अगर डाउन ट्रेंड चल रहा है तो आपको सेलिंग के लिए, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूँ। देखिए चलिए, जैसे यहाँ पे आप देख लो, थोड़ा बड़ा कर ले, तो यहाँ पे आप देख लो ये अप ट्रेंड है, ये अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड ही है। तो अप ट्रेंड में क्या करना है, आपको सपोर्ट के लिए रुकना है। देखिए ये सपोर्ट हो गया, ये सपोर्ट हो गया, ये सपोर्ट हो गया, तो यहाँ पे अगर आप लाइन खींचोगे तो आपको पता चलेगा कि ये एक सपोर्ट है। कि ये वाला जो जोन है ये एक सपोर्ट है। देखिए अप ट्रेंड ही मार्केट चल रही तो अब यहाँ पे कहीं भी SPORT बनेगा तो हम TRADE लेंगे। जैसे ठीक है, यहाँ पे SPORT लिया TRADE लेंगे, यहाँ पे SPORT लिया आपको बाइंग करना है। और बाइंग में ये वाली जो पैटर्न हमने अभी देखी ना वो भी देखनी है, आरएसआई भी देखना है, कई सारी चीज़ें देखनी है, कंफर्म करना है। देखिए ये यहाँ पे SPORT पे ही यहाँ पे आप देखोगे कौन सी पैटर्न क्रिएट हुई है, SPORT पे ही आप ये इसे बोल सकते हो बुलिश हरामी। ओके, तो ये क्रिएट हुई है, कंफर्मेशन इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग होती है क्या, ये हो गई तो यहाँ पे बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिली। ओके, वैसे ही इसके ऊपर देखिए ये जैसे ऊपर हायर मीन्स हायर लो जैसे बनते जाते हैं वैसे वैसे आपको बाइंग करनी। देखिए ये हायर लो है, ये हायर लो है, देन यहाँ पे हायर लो है। ओके, तो ये अप ट्रेंड में आपको अप ट्रेंड अभी भी अप ट्रेंड बना हुआ है, ये कुछ बीच में कंसोलिडेशन नजर आया था, तो अभी यहाँ पे क्या करेंगे, ये ऊपर चला गया तो यहाँ पे TRADE नहीं लेना है, आपको क्या करना है, यहाँ के लिए रुकना है, फिर से यहाँ पे आएगा तो SPORT बनेगा फिर से। तो अप ट्रेंड में मार्केट चल रहा है तो बाइंग के लिए ऐसे SPORT ढूंढने हैं। ओके, और अगर डाउन ट्रेंड मार्केट चल रहा है, चलिए डाउन ट्रेंड भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं, ये डाउन ट्रेंड बना हुआ था। ओके, ये डाउन ट्रेंड बना हुआ था, तो ये डाउन ट्रेंड में आप देखोगे कि लोअर हाई क्रिएट हो रही है, ये lower high, lower high, lower high, तो ये लोअर हाई पे आपको क्या करना है, वहाँ पे आपको शॉर्ट सेल करना है, शॉर्ट सेल की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। तो इस तरह से आपको ट्रेडिंग करनी है। काफ़ी सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन की गई, अगर ठीक से आपको समझ में आया है और आपको लगा है कि वर्थ वाइल थी वीडियो, कुछ चीज़ें जानने को मिली है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि ऐसी ही Technical Analysis से जुड़ी बेहतरीन वीडियो हम हमेशा आपके लिए लाते रहते हैं। मैं हूं Ravi Parmar, signing off. Thank you, thank you so much.